आज हम बात करेंगे IGNOU के तरफ से छह अपडेट जारी किए गए हैं जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है और आज मैं आपको इसी के बारे में डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU के सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले अगर आप IGNOU के मेन Website पर आएंगे और यहाँ पर अनाउंसमेंट वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो अपडेट किए गए हैं। सबसे पहले जुलाई 2024 सेशन का जो भी स्टूडेंट Ph.D प्रोग्राम में रेगुलर मोड से एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए एडमिशन स्टार्ट किया गया है और एडमिशन जो है वो 30 अक्टूबर 2024 से ही स्टार्ट किया गया है। और इसमें यह बताया गया है कि यहाँ पर ये जो आपको Ph.D के अलग अलग सब्जेक्ट देखने को मिल रहे हैं, अगर इनमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। यहाँ पर काफी सारे सब्जेक्ट ऐड किए गए हैं। और वहीं हम बात करें कि आप एडमिशन का एप्लीकेशन फॉर्म कब तक सबमिट कर सकते हैं, तो यहाँ पर बताया गया है नोटिफिकेशन जिस दिन Website पर अपडेट हुआ है उसके 20 दिनों के बाद, यानी कि 20 दिनों तक ही, अगर आज से आप दिन को काउंट करते हैं तो सिर्फ 20 दिनों का ही आपके लिए समय है। 20 दिन तक आप Ph.D प्रोग्राम में एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ये लिंक दिया गया, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये Website ओपन हो जाएगा। यहाँ पर पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा, फिर आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और फिर लॉगिन पर क्लिक करने के बाद अकाउंट में लॉगिन करना होगा और उसके बाद फिर आप एडमिशन का पूरा फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। साथ ही में यहीं पर देखेंगे तो एक और अपडेट किया गया जिसमें यह बताया गया है कि दिसंबर 2024 एग्जाम के लिए जो असाइनमेंट सबमिशन का लास्ट डेट है इसको 31 अक्टूबर से बढ़ा करके 30 नवंबर कर दिया गया है। अब आप अपना असाइनमेंट ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन जिस भी मेथड में आपको सबमिट करने के लिए बताया गया है, ओडीएल प्रोग्राम के लिए, ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए, GOAL मोड के प्रोग्राम के लिए और ई विद्या भारती प्रोग्राम्स के लिए, सभी के लिए जो असाइनमेंट जमा करने की लास्ट डेट है वो है 30 नवंबर 2024। और अगला जो अपडेट आया है उसके अकॉर्डिंग IGNOU के Website पर भी एक अपडेट हुआ है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप Result वाले सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पर जो आपका Result चेक करने के लिए लिंक है अपडेट किया गया, Grade Card का लिंक अपडेट हुआ है, री इवैल्यूएशन का लिंक भी अपडेट कर दिया गया, साथ ही में कॉन्वोकेशन पोर्टल का भी जो लिंक है 20वां कॉन्वोकेशन से लेकर के 37वां कॉन्वोकेशन तक का जो लिंक है यहाँ पर अपडेट कर दिया गया है। और आज 30 अक्टूबर 2024 के डेट में जो आपका Grade Card है इसका भी एक नया अपडेट आया है जो कि आप देख सकते हैं। तो इसमें आप अपना असाइनमेंट का, थ्योरी का, प्रैक्टिकल का, प्रोजेक्ट का नंबर देख सकते हैं कि Grade Card में अपडेट हुआ है या फिर नहीं। अगर आपका Grade Card कंप्लीट हो चुका है तो 40 से 45 वर्किंग डेज में जो आपका मार्कशीट है और प्रोविजनल सर्टिफिकेट है IGNOU में जो भी आपका रजिस्टर एड्रेस है उस एड्रेस पर आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। और अगला जो अपडेट आया उसके अकॉर्डिंग IGNOU ने आपके Result का एक नया अपडेट यानी कि री इवैल्यूएशन के Result का जून 2024 एग्जाम का 30 अक्टूबर 2024 के डेट में पब्लिक कर दिया है। तो अगर आपने पेपर रीचेकिंग के लिए अप्लाई किया था तो उसका Result आप यहां से देख सकते हैं। साथ ही में IGNOU ने पुराने वाली Website पर ही यानी कि जून 2024 एग्जामिनेशन के Result का एक नया अपडेट पुराने वाली Website पर यानी कि ओल्ड वाले लिंक पर अपडेट किया है, जिसे 30 अक्टूबर 2024 के डेट में अपडेट किया गया है। तो अगर आपका एग्जाम का Result पेंडिंग है तो उसको आप यहाँ से देख सकते हैं। Result चेक करने के लिए जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ये जो नया वाला पोर्टल है जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि Result अब यहाँ पर अपडेट होगा, यहाँ पर अपडेट ना करके यानी कि कुछ Result यहाँ पे भी अपडेट हुए हैं जो कि लास्ट अपडेट है 22 अक्टूबर तक का, और जो नया अपडेट है वो अब पुराने वाले पोर्टल पर ही अपडेट कर दिया गया है। और अगला जो अपडेट आया उसके बारे में आपको पता होगा कि अब आप एग्जामिनेशन फीस दिसंबर 2024 एग्जाम के लिए 3 नवंबर 2024 तक सबमिट कर सकते हैं विदाउट लेट फीस, यानी कि 3 नवंबर तक आप एग्जाम फीस को सबमिट करते हैं तो आपको कोई भी लेट फीस नहीं देना होगा, यानी कि जो आपका ग्यारह सौ रुपये लेट फीस लग रहा था उसको हटा दिया गया है। लेट फीस आपका कब लगेगा वो नहीं बताया गया है। तो अगर अभी तक आपने एग्जाम फॉर्म को फिलअप नहीं किया है तो जितना जल्दी हो सके 3 नवंबर से पहले ही सबमिट कर देंगे तो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU के सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।